Let's do question number 41 of exercise 4A, that is quadratic equation. Question number 41 is solve each of the following quadratic equation. हमें इन सारी quadratic equations को solve करना है। 41 question है 4x square minus 4a square x plus a की पावर 4 माइनस बी की पावर 4। चलिए कैसे सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन लिख लेते हैं इससे पहले। 41 question, that is 4x square minus 4a square x minus sorry plus a की पावर 4 माइनस बी की पावर 4 इक्वल्स टू 0। अब देखिए सबसे पहले हमारा रूल क्या था, इसको इससे मल्टीप्लाई करने का, तो ये कितना आ गया, ये हमारा, ये आ गया हमारा 4 ए की पावर 4 माइनस बी की पावर 4 इंटू एक्स स्क्वायर। अब अगर आप इस ब्रैकेट को देखें तो हमें कुछ याद आता है जो हम नाइन्थ क्लास में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि ये हम चाहें तो ए स्क्वायर का whole square minus B square का होल स्क्वायर का फॉर्मूला बना सकते हैं और एक्स स्क्वायर, राइट। मैंने कुछ नहीं किया है, पावर 4 को 2 अंदर और 2 बाहर, जिससे कि ये पूरा ए हो जाए, अब ये पूरा बी हो जाए और फॉर्मूला बन जाए A square minus B square. तो हम इसको क्या लिख पाएंगे फिर, 4 a plus b, that means a square minus b square, and a plus b, that is a square plus b square x square, right. अब हमें मिड वैल्यू चाहिए फोर ए स्क्वायर एक्स लेकिन माइनस की, राइट। तो ये कैसे आ सकती है, दोनों हमारी ए स्क्वायर और ए स्क्वायर प्लस की हों तो ही आ सकती है, राइट। तो अब देखिए हमने 4 को स्प्लिट कर दिया, 4 को स्प्लिट किया तो 2 इंटू टू, एक्स को स्प्लिट किया एक्स इंटू एक्स, तो इसका मतलब एक 2, एक ए स्क्वायर बी स्क्वायर और एक एक्स। यहाँ पे ए स्क्वायर ही चाहिए, नहीं तो आगे भी ये सॉल्व हो सकता था, इसलिए हमने इसको एज it is छोड़ दिया। तो ये क्या आ गया, एक तो 2 a square minus b square x, एक फैक्टर ये हो गया और दूसरा फैक्टर हो गया 2 a square plus b square into x, right. देखिए एक फैक्टर क्या हो गया, ये 2, ये ब्रैकेट और एक एक्स, दूसरा फैक्टर क्या हो गया, ये 2, ये इसको, ये वाला ब्रैकेट और एक्स, ये दो फैक्टर्स हो गए। अब अगर हम इन दोनों को आपस में ऐड करते हैं तो क्या आएगा, दोनों अभी प्लस के हैं लेकिन हमें आंसर माइनस में चाहिए, तो अगर हम इन दोनों को माइनस कर दें तो माइनस माइनस प्लस होता है, तो प्लस का ही आ रहा था आंसर। तो हमने क्या किया, इन दोनों को माइनस कर दिया साइन, ये भी माइनस का और ये भी माइनस का। अब आपस में प्लस करते हैं तो क्या आएगा, minus two a square x plus two b square x minus two a square x minus two b square x, right. अब देखिए बी स्क्वायर एक प्लस का एक माइनस का कट जाएगा, तो ये कितना आ गया, minus four a square x आ गया, यही आ रहा है, राइट, जो यहाँ आ रहा था। तो इसका मतलब एक फैक्टर ये हो गया और एक फैक्टर ये हो गया। चलिए लिखते हैं, तो हम अपनी पहली इक्वेशन लिख लेते हैं। इक्वेशन थी four x square minus four a square x plus a की पावर फोर माइनस बी की पावर फोर इक्वल्स टू ज़ीरो। अब हमने फोर एक्स स्क्वायर इस मिडिल टर्म को क्या लिखेंगे, जो हमने पीछे देखी थी, ये वाली और ये वाली, तो हमने लिखा minus two a square minus b square x minus two a square plus b square x plus a की पावर फोर माइनस बी की पावर फोर इक्वल्स टू ज़ीरो। अब देखिए इन दोनों में से क्या कॉमन निकल रहा है, टू एक्स, तो हमने टू एक्स कॉमन निकाल लिया, तो क्या बच गया अंदर, यहाँ पे टू एक्स बच गया माइनस, यहाँ से देखिए टू कॉमन निकल गया और एक्स कॉमन निकल गया, तो हम ये वैल्यू एज इट इज़ लिख सकते हैं। तो ब्रैकेट में हमने लिख दी a square minus b square, right. अब इन दोनों में से देखिए क्या कॉमन निकल रहा है, ए की पावर फोर माइनस बी की पावर फोर को मैंने आपको बताया था कि ये दोनों लिख सकते हैं, a square minus b square and a square plus b square. तो हमने अगर यहाँ से हमने a square plus b square common ले लेंगे, ये वाला कॉमन ले लिया तो ये बच जाएगा अंदर, राइट। तो हमने क्या किया, यहाँ पे हमने प्लस नहीं सॉरी माइनस का a square plus b square common ले लिया, राइट। तो ये क्या बच गया, टू एक्स प्लस बाहर माइनस कॉमन है तो प्लस का माइनस हो गया, तो ये आ गया हमारा a square minus b square equals to zero. फिर से बता रही हूँ, इसको हम ए की पावर फोर माइनस बी की पावर फोर को यहाँ पे लिख रही हूँ, ये हम लिख सकते हैं ए की पावर फोर माइनस बी की पावर फोर को a square minus b square and a square plus b square, right. अब हमने a square plus b square common लिया, लेकिन माइनस क्यों, क्योंकि यहाँ माइनस था, राइट। तो ये तो पूरा कॉमन ले लिया तो टू एक्स बच गया, इसमें से साइन चेंज हो गया क्योंकि बाहर माइनस का था तो माइनस आ गया, माइनस बाहर कॉमन लिया हुआ है। अब इसकी जगह जब मैंने ये कॉमन ले लिया तो ये बच गया, तो ये एज इट इज़ लिख दिया। अब देखिए दोनों ब्रैकेट की वैल्यू सेम है, तो मैंने बाहर लिख लिया Two x minus a square minus b square common, तो क्या बच गया अंदर, अंदर क्या बचेगा, ये वाला टू एक्स और ये वाला ब्रैकेट। तो हमने लिखा two x minus a square plus b square, right, equals to zero. अब हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो two x minus a square minus b square equals to zero लिया, तो टू एक्स किसके इक्वल आ गया, ये पूरा ब्रैकेट उधर लेके जा रही हूँ, तो ये पूरे ब्रैकेट के बाहर माइनस था, तो जब ये उधर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो ये आया a square minus b square, bracket में x की वैल्यू कितनी आ गई, a square minus b square upon two आ गई, राइट। इसी तरीके से अगर दूसरा ब्रैकेट देखें, a square plus b square equals to zero, ये पूरा ब्रैकेट माइनस में है, तो उधर जाके काहे का हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा। तो टू एक्स कितना आया, a square plus b square, x कितना आ गया, a square plus b square upon two is the answer. Let's do question number 42. 42 says x square plus 5x minus a square plus a minus 6 equals to 0. चलिए क्वेश्चन लिख लेते हैं सबसे पहले अपना। 42 क्वेश्चन है x square plus 5x minus a square plus a minus six equals to zero. अब जब भी आपको ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है, मतलब एक ब्रैकेट में ए की और एक कांस्टेंट वैल्यू दी हुई है, तो उस केस में आप क्या करेंगे, उस केस में आप सबसे अच्छा तरीका है कि आप उस ब्रैकेट को सॉल्व करें। तो चलिए ब्रैकेट सॉल्व करते हैं सबसे पहले। तो हमने ब्रैकेट की वैल्यू लिखी a square plus a minus six. अब देखिए यहाँ पे भी फैक्टराइजेशन हुआ, हमारी ये और ये वैल्यू हमने मल्टीप्लाई की तो आई माइनस सिक्स ए स्क्वायर। कुछ ऐसे फैक्टराइजेशन की प्लस माइनस करके ये ए आ जाए, राइट। तो हमने किया इसको थ्री टू ज़ा, राइट, तो थ्री ए और टू ए, राइट। अब माइनस का लाना था और आंसर प्लस का, तो आंसर प्लस का है, मिडल टर्म प्लस की है तो प्लस लिख दिया, और आपस में सब्ट्रैक्ट होते हैं तो अपोजिट साइन, तो ये आ गया a square plus three a minus two a minus six, तो ए कॉमन आया a plus three minus two common आया ए प्लस थ्री, राइट। तो ए प्लस थ्री कॉमन निकल गया, तो ये कितना बच गया ए माइनस टू, राइट। अब यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, x square plus five x minus का bracket a plus three and a minus two equals to zero. अब क्या करेंगे, इस एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लिकेशन इसमें हुई तो यहाँ पे हमारा एक्स स्क्वायर और आ गया, एक्स स्क्वायर आया लेकिन माइनस का, राइट, क्योंकि ये देखिए यहाँ ये बाहर माइनस का साइन लगा रखा है तो ये माइनस का साइन यहाँ लगा दिया है। अब ये माइनस का साइन ये वाला, ये पूरा एज it is और ये वाला एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लिकेशन। अब हमें कुछ ऐसा करना है कि प्लस करके फाइव एक्स आए, तो क्या करेंगे, अगर हम एक एक्स इसमें से एक एक्स इसके साथ और एक एक्स इसके साथ रखते हैं तो देखते हैं दोनों फैक्टर्स क्या बन जाएंगे। तो देखिए ए प्लस थ्री एक्स और a minus two x, right. अब कौन सा प्लस का कौन सा माइनस का, आंसर हमें चाहिए प्लस में, राइट, और मल्टीप्लाई करके आना चाहिए माइनस में। तो हमने बड़ा वाला प्लस का रख लिया और छोटा वाला नेक्स्ट वाला माइनस का, क्योंकि हमने पहले वाली वैल्यू बड़ी मानते हैं तो उसको हमने प्लस का ही रख ली जो मिडिल टर्म आ रही थी, और छोटी वाली नेक्स्ट वाली वैल्यू जो कि हमारी छोटी वैल्यू कहलाती है उसको हमने माइनस की कर ली, राइट। अब अगर हम इन दोनों को प्लस करके देखते हैं, ए खोल के देखते हैं, ओपन करके, a x plus three x minus a x minus minus plus two x. ये देखिए मैंने ब्रैकेट ओपन किए, ओपन किए, a into x a x, three into x three x, plus के हैं तो ये माइनस ही रहेगा, minus a into x minus a x minus minus plus two x into x two x, right. तो ये क्या लिख सकते हैं आगे हम, ये दोनों कैंसिल हो गए तो फाइव एक्स आ रहा है, राइट। तो हमने क्या लिख लिया इसको, x square plus a plus three x minus a minus two x minus a plus three a minus two equals to zero, ये आ गया। अब देखिए इन दोनों में हमारा x कॉमन है तो हमने x कॉमन निकाल लिया, तो ब्रैकेट में क्या बचा, x plus a plus three, right. अब इन दोनों में से a minus टू यहाँ पे भी है, a minus टू यहाँ पे भी है, माइनस साइन भी कॉमन है तो माइनस का a minus टू निकाल लिया कॉमन, तो क्या बच गया, x बच गया, साइन चेंज हो गया माइनस कॉमन बाहर निकालने से, और ब्रैकेट में आ गया a plus three equals to zero. अब देखिए दोनों ब्रैकेट की वैल्यू सेम आ गई, तो हमने क्या कर लिया इसको, x plus a plus three common निकाल लिया, तो दूसरे ब्रैकेट में क्या बच गया, ये वाला x और ये वाली वैल्यू, तो हमने लिखा x minus a minus two equals to zero. अब x की वैल्यू निकालनी है तो x plus a plus three equals to zero. तो x की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का a plus three. ऐसे भी छोड़ सकते हैं, अगर आप चाहें तो इसको ब्रैकेट को ओपन करके भी लिख सकते हैं। अब इसी तरीके से देखिए a minus x minus a minus two equals to zero, तो x की वैल्यू, ये पूरा ब्रैकेट माइनस में है तो ये इधर जाके प्लस का हो जाएगा, तो हमने लिख दिया a x equals to a minus two answer. Let's do question number 43. Question number 43 is x square minus 2ax minus 4b square minus a square equals to 0. चलिए कैसे सॉल्व करेंगे ये देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 43, 43 कहता है x square minus two a x minus four b square minus a square equals to zero. तो अब हम सिर्फ सबसे पहले क्या करते थे, हम इस एक्स स्क्वायर की मल्टीप्लिकेशन इसमें करते थे, तो हम लिख लेते हैं यह आया माइनस का four b square minus a square, लेकिन ब्रैकेट में इंटू एक्स स्क्वायर, राइट। अब इसको देखें तो ये माइनस का as it is two b square का होल स्क्वायर माइनस ए का whole square x square, right. तो ये क्या बन जाएगा, माइनस का a square minus b square का formula a plus b and a minus b x square, right. तो इसका मतलब हम एक एक्स इसके साथ आ गया, एक एक्स इसके साथ आ गया, तो इसके दो फैक्टर्स कौन कौन से हो गए, देखिए। अब हमने रखा two b plus a x और ये आ गया two b minus a x, right. अब हमें माइनस का टू ए एक्स चाहिए, राइट। तो अब माइनस का कैसे होगा, माइनस मिडल टर्म है तो ये और ये वैल्यू भी माइनस में आ रही थी, तो हम यहाँ माइनस लगा देंगे, यहाँ प्लस लगा देंगे, ऑपोजिट साइन प्लस। क्यों? अब देखिए अगर मैं इसको ब्रैकेट को खोलूंगी तो मेरा माइनस का टू ए एक्स आना चाहिए। अगर मैं प्लस करती हूँ दोनों ब्रैकेट्स, देखिए माइनस का two b plus a x plus two b minus A x, open करती हूँ ब्रैकेट तो माइनस ये साइन है माइनस का, ये देखिए ये माइनस है तो minus x into two b, तो माइनस का टू बी एक्स माइनस का a x plus two b x minus का ए एक्स, क्योंकि यहाँ पे प्लस था साइन इसलिए इन दोनों के साइन सेम रहेंगे। अब ये एक माइनस का है, ये प्लस का है, कैंसिल हो जाएंगे, तो ये क्या बच गया, माइनस का टू ए एक्स। ये वही वैल्यू आ रही है जो हमारी मिडल में है, तो हमारा एक फैक्टर ये हो गया और एक फैक्टर ये हो गया, तो हम इसको लिख सकते हैं x square minus two b plus a x plus two b minus a x minus four b square minus a square equals to zero, right. अब इन दोनों में से x कॉमन निकला, तो x कॉमन निकाला, x minus two b plus a. अब इन दोनों में से देखिए, इन दोनों में से इसे क्या लिख सकते थे हम, इसे हमने ये लिखा था, राइट, ये एक्स स्क्वायर नहीं है इसके साथ, ये दोनों लिखे थे। अब इसमें से टू बी माइनस ए वाला कॉमन निकालती हूँ, ये वाला, तो सिर्फ ये बचता है, तो हमने यही किया, हमने किया plus two b minus a common निकाला, तो हमारा बचा x minus two b plus a बचा, राइट, इक्वल्स टू ज़ीरो। अब दोनों ब्रैकेट आप देखेंगे सेम है बिल्कुल, तो हमने उसको कॉमन निकाल लिया, x minus two b plus a common निकाला, तो दूसरे ब्रैकेट में क्या बचा, ये वाला x और ये प्लस का two b minus a, x plus two b minus a common बचा, राइट, इक्वल्स टू ज़ीरो। अब हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो x माइनस एक एक ब्रैकेट ज़ीरो के इक्वल पुट कर दिया, इक्वल टू ज़ीरो। अब x इक्वल टू क्या आएगा, ये पूरा ब्रैकेट की वैल्यू माइनस में है, तो इधर जाके प्लस में हो जाएगी, तो ये आ गया टू बी प्लस ए। अब इसी तरीके से देखिए x plus two b minus a equals to zero, तो x की वैल्यू कितनी आएगी, ये पूरा ब्रैकेट प्लस में है तो ये इधर जाके माइनस में लिख दूंगी टू बी माइनस ए। आप चाहें तो इसको यहीं छोड़ सकते हैं आंसर, आप चाहें तो x की वैल्यू ब्रैकेट ओपन करके भी लिख सकते हैं। Both of them are right answer. Answer.